Hello everyone, welcome to Wings ek Udaan. I am Shahid Khan and Wings ek Udaan में आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं, Finance अकाउंट असिस्टेंट के एग्जाम के लिए हम एक एमसीक्यू सीरीज़ चला रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले इसके जीके पोर्शन को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि थर्टी मार्क्स का है। इसी एमसीक्यू सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप में से कोई जेके पुलिस सब इंस्पेक्टर के एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो wingsekudaan ऐप पे एक टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है। इसमें आपको ten sectional test and five full length test जो है वो देने को मिलेंगे। आपको मात्र टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिलेगी। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि wingsekudaan ऐप को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, खुद को रजिस्टर करना होगा एंड उसके बाद आप इन टेस्ट को दे पाएंगे। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन आज के एमसीक्यूज पे। तो जैसा कि आप स्क्रीन देख पा रहे हैं, एक नया टॉपिक हम आज लेके आए हैं जिसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे। ये इसका पार्ट ए रहेगा। तो स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस जो है ये हमारा जीके पोर्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। To carry forward the struggle against the religious and social malpractices, Raja Ram Mohan Roy established dash in 1814. तो 1814 में राजा राम मोहन राय ने कुछ एस्टैब्लिश किया था। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है अमत्या सभा। अमत्या सभा को इन्होंने एस्टैब्लिश किया था 1814 में। ओके, अमत्या सभा को इंग्लिश में सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स भी कहा जाता था। सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स ये भी आप याद रखेंगे। एंड ये किसके लिए बनाई गई थी? जो सोशल माल प्रैक्टिसेस और रिलीजियस, you know, यहाँ पे बहुत सारे you know social evils थे इंडियन सोसाइटी में उस टाइम पे, तो उनको इरेडिकेट करने के लिए, उनके अगेंस्ट स्ट्रगल के लिए ये you know society बनाई गई थी अमत्या सभा। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ब्रह्मो सभा जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो ये 1828 में बनाई गई एंड फिर इसी का नाम ब्रह्मो समाज रख दिया गया। तो ये दोनों एक ही हैं, आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना। ओके, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। बाय the way, राजा मोहन रा-, राजा राममोहन राय को कहा जाता था father of Indian renaissance, father of Indian renaissance इनको कहा जाता था। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, Tattvabodhini Sabha was established by dash in 1839। तो 1839 में एक और you know हम कह सकते हैं सोसाइटी या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई, किसके द्वारा ये हमें बताना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, देवेंद्रनाथ टैगोर, जो कि फादर थे रविंद्रनाथ टैगोर के। ओके, रविंद्रनाथ टैगोर के फादर थे ये। तो इन्होंने ही the you know तत्व, तत्वबोधिनी सभा जो है एस्टैब्लिश की 1839 में एंड ये इसके हेड भी थे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि एक और चीज़ होती है 1866 में, जो बताना यहाँ पे ज़रूरी है थोड़ा सा। 1866 में ब्रह्मो समाज का स्प्लिट हो जाता है, क्योंकि देवेंद्रनाथ टैगोर जो है 1842 में ब्रह्मो समाज को ज्वाइन करते हैं एंड केशव सेन, चंद्र सेन जो यहाँ पे ऑप्शन देख पा रहे हैं, ये 1858 में ब्रह्मो समाज को, अ, you know करते हैं ज्वाइन। लेकिन 1866 में फिर स्प्लिट हो जाता है ब्रह्मो समाज में, फैक्शंस बन जाते हैं। तो जो देवेंद्र नाथ टैगोर के you know under faction आता है उसका नाम रखा जाता है आदि ब्रह्म समाज, आदि ब्रह्मो समाज। एंड जो केशव चंद्र विद्यासागर के you know sorry Keshav Chandra Sen के जो अंडर ब्रह्म समाज आता है उसका नाम रखा जाता है Brahmo Samaj of India, Brahmo Samaj of India, B S I लिख रहा हूँ, Brahmo Samaj of India. And Debendranath Tagore के अंडर आदि ब्रह्मो समाज। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है, Young Bengal movement was started by Henry Vivian Derozio who was a teacher in Calcutta Hindu College. The college was established by. तो यहाँ पे हेनरी डिरोजियो के द्वारा you know इन्होंने एक मूवमेंट स्टार्ट की, यंग बंगाल मूवमेंट, एंड ये एक टीचर थे। तो हमें बताना है कि ये कॉलेज जो था कलकत्ता कॉलेज, ये कहाँ पे बनाया, किसी कि, किसके द्वारा बनाया गया? तो ये बनाया गया डेविड हेयर के द्वारा। आप इस बात को याद रखेंगे। डेविड हेयर असल में you know राजा मोहन राजा राममोहन राय ने बहुत बड़ा you know role play किया इस कॉलेज के बनने में, इन्होंने ही सपोर्ट किया डेविड हेयर को और ये कॉलेज बनाया गया। तो young Bengal movement you know अगर हम बात करें तो ये उस टाइम पे बंगाल की जो इंटेलेक्चुअल यूथ थी उनके द्वारा ये बनाया गया था। और देखो डिरोजियो जो था इनका ये मतलब हम कह सकते हैं कि फॉरेनर था इस मोमेंट का। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, the revolt of 1857 began in Meerut on dash May 1857। तो एग्जैक्टली कौन सा मई था वो, टेन, इलेवन, ट्वेल्व या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं इसका correct option option number A ten May. तो रिवॉल्ट जो था ये शुरू हुआ टेन मई को एटीन फिफ्टी सेवन। तो थोड़ा सा मैं इसका प्रोसेस आपको बता देता हूँ कि नाइन मई को क्या होता है कि third native infantry, third native N I लिख रहा हूँ, थर्ड नेटिव इन्फेंट्री के जो सोल्जर्स होते हैं वो उनको क्या किया जाता है, डिसमिस कर दिया जाता है सर्विस से, एंड उनको इम्प्रिजनमेंट दी जाती है टेन ईयर्स की। ओके, टेन ईयर्स की इम्प्रिजनमेंट दी जाती है उनको। तो इसी वजह से टेंथ मई को कहा जाता है कि असल में जो है revolt of eighty seven you know start हो गया मेरठ से। एंड मेरठ के जो सोल्जर्स थे उन्हीं के द्वारा ये शुरू किया गया, तो ये भी आप याद रखेंगे। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास है, dash was a young sepoy of thirty fourth native infantry who fired at the sergeant major of his unit and was later executed. तो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति थे जो थर्टी फोर्थ नेटिव इन्फेंट्री से थे एंड उन्होंने क्या किया, एक मेजर पे फायर किया, यानी उनको मारने की कोशिश की, लेकिन बाद में उनको एग्जीक्यूट कर दिया गया। तो उनका नाम है बताना है। तो इसमें मूवी भी है, you know option number A जो आप देख पा रहे हैं मंगल पांडे, तो आमिर खान की मूवी भी आप वैसे भी याद रख सकते हैं। ओके, तो मंगल पांडे इसका करेक्ट ऑप्शन है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि बहादुर शाह जफर जो है इसको you know जब ये रिवॉल्ट 1857 ब्रेक होता है ना, जब ये शुरू हो जाता है रिवॉल्ट 1857, तो बहादुर शाह जफर को डिक्लेयर कर दिया जाता है as king of India, king of India. तो ये आप याद रखेंगे।
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। बाय द वे ये एक ब्रिटिश ऑफिसर थे उस टाइम पे कैप्टन हेयर से तो इनका कोई ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है नहीं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। Who among the following assumed the leadership of Jhansi during the revolt? तो अब क्या हो गया, जो रिवॉल्ट था ये आहिस्ता आहिस्ता स्प्रेड हो गया नॉर्दर्न इंडिया के काफ़ी you know हिस्सों में, काफ़ी पार्ट्स जो नॉर्दर्न इंडिया के थे वहाँ पे ये स्प्रेड हो गया। एंड जहाँ तक झांसी की बात है तो झांसी का जो रिवॉल्ट था उसको लीड कौन कर रहा था, तो मैं आपको बताऊँ इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास option number C, Rani Lakshmibai. You know Rani of Jhansi भी इनको कहा जाता है। तो रानी लक्ष्मीबाई जो है झांसी को you know lead करी थी इस रिवॉल्ट के टाइम पे। इसका करेक्ट ऑप्शन तो ये है, लेकिन बाद में जो तीन यहाँ पे और नाम है मैं आपको वो भी बता दूँ। तो कुंवर सिंह जो थे, कुंवर सिंह कर रहे थे बिहार से लीड इस रिवॉल्ट को। एंड इसके साथ साथ तांते टोप जो थे, तांते टोप कर रहे थे कानपुर से। ये आप याद रखेंगे, ये क्वेश्चन इस तरह के पूछे जाते हैं। एंड इसके साथ साथ जो खान अब्दुल गफ्फार हैं ये कर रहे थे लीड। तो असल में खान बहादुर है, यहाँ पे मिसटाइप हो गया था। तो खान बहादुर कहाँ से कर रहे थे लीड इस रिवॉल्ट को? बरेली से। ओके, तो ये आप ये याद रखेंगे। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Indian war of independence is written by. तो ये एक बुक है। देखें क्वेश्चन किसी तरह से भी पूछा सके, पूछा जा सकता है, बुक पे भी पूछा जा सकता है। तो ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? ये 1857 के रिवॉल्ट पे ही लिखी गई है। ओके, एंड इसको फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहा गया है इस 1857 के रिवॉल्ट को। एंड किसने लिखी है? V D Savarkar. Option number A जो आप देख पा रहे हैं ये करेक्ट ऑप्शन है, इन्हीं के द्वारा ये लिखी गई है। ओके, आप ये भी याद रखेंगे। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूं, मौलवी अब्दुल्ला की जहाँ तक बात है ना, तो ये क्या कर रहे थे, ये रिवॉल्ट को लीड कर रहे थे कहाँ से? फैज़ाबाद से। जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं कोशिश करूंगा कि एमसीक्यूज़ में रख सकूं उनको। एंड फिरोज़ शाह की जहाँ तक बात है तो ये रिवॉल्ट को लीड कर रहे थे मंदसौर से। ये भी आप मंदसौर से या फिर जिस तरह से भी आप इसको प्रोनाउंसिएट करते हैं, M A N D S O R. Okay, तो ये यहाँ से लीड कर रहे थे फिरोज शाह रिवॉल्ट को। ये वी डी सावरकर ने ये किताब लिखी है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास है, who among the following said the so called first world of first war of independence national independence is neither first nor national war. तो किसने कहा है कि जो 1857 के रिवॉल्ट को कहा जाता है ना so called first war of national independence. ना तो वो पहला वॉर था और ना ही वो पहला नेशनल वॉर था। ओके, तो ये कहा है आर सी मजुमदार ने। ये आप याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट ऑप्शन है, आर जी मजुमदार ने कहा है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे जो आप बाकी के दो ऑप्शन देख पा रहे हैं, टेलर की जहाँ तक बात है तो इन्होंने 1857 के रिवॉल्ट पे लिखा और उन्होंने बताया इसको क्या, a Hindu Muslim conspiracy, Hindu Muslim conspiracy कहा इन्होंने किसको, रिवॉल्ट ऑफ 1857 को। एंड एस एन सेन जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इन्होंने रिवॉल्ट ऑफ 1557 के बारे में बात क्या किया, बात ये कहा कि ये क्या हुआ, ये रिवॉल्ट स्टार्ट हुआ फाइट फॉर रिलीजन से। It started with fight for religion, the war started with fight for religion and ended as war of independence, war of independence. तो पहले ये सबसे पहले रिलीजन पे, you know religion इसका कॉज बना, लेकिन बाद में ये you know independence का एक बहुत बड़ा वॉर हो गया। तो ये कहा है एस एन सेन ने। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका correct option option number A था। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास है, the East India Company greedy policy of aggrandizement became the dash cause of revolt. तो रिवॉल्ट के बहुत सारे कॉजेज थे, सोशल कॉजेज भी थे, रिलीजियस कॉजेज भी थे, पॉलिटिकल कॉजेज भी थे, मिलिट्री कॉजेज कॉजेज भी थे। तो यहाँ पे क्या बताना है हमें कि जो पॉलिसी ऑफ एग्रेंडाइजमेंट थी, ओके, तो ये कौन सा कॉज बना, तो मैं आपको बता दूं ये पॉलिटिकल कॉज बना। ऑप्शन नंबर सी जो आप देख पा रहे हैं ये इसका पॉलिटिकल कॉज बना, किसका, रिवॉल्ट ऑफ 1857 का। आप ये याद रखेंगे, I hope आपने ये पढ़ा होगा। एंड रिलीजियस कॉज में अगर हम बात करें तो आपको पता है कि जो ग्रीस थी, कार्टिज में जो ग्रीस you know रखी जाती थी, वो ग्रीस किसकी होती थी, काउ एंड पिग की होती थी। यानी दोनों you know Hindu and Muslims को दोनों के रिलीजन्स के अगेंस्ट थी। इसी तरह बहुत सारे you know सिपोइज ने क्या किया, इसको इसके अगेंस्ट उन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया यूज़ करने से। तो ये सारी चीज़ें जो थी ये कॉजेज़ बने, तो आपने पढ़ा होगा I hope. M C Qs में हम इतने इससे ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकते। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। Begum Hazrat Mahal took over the reign of dash where the rebellion broke out in 1857। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि बहुत सारे सेंटर्स थे रिवॉल्ट के, जहाँ से डिफरेंट पर्सनालिटीज रिवॉल्ट को लीड कर रही थी। तो बेगम हजरत महल लीड कर रही थी लखनऊ से। ऑप्शन नंबर ए जो इसका है करेक्ट ऑप्शन है। यहाँ पे रिवॉल्ट जून 1857 में you know शुरू हो गया, तो ये भी आप याद रखेंगे। एंड इनके जो बेटे थे बिरजिस कदीर, ओके, बिरजिस कदीर, इनको क्या किया गया, नवाब डिक्लेयर कर दिया गया। ये भी आप याद रखेंगे। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लेकिन यहाँ पे जो बाकी के तीन ऑप्शन आप देख पा रहे हैं ना, इन बाकी के तीन ऑप्शन में असल में बात कुछ इस तरह से है कि बीसी मजुमदार जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ऑप्शन, इन्होंने रिवॉल्ट के रिगार्डिंग एक किताब लिखी जिसका नाम इन्होंने रखा the Sepoy Mutiny and Revolt of 1857, the Sepoy Mutiny and Revolt of 1857। And इसके साथ साथ पीसी जोशी, इन्होंने भी रिवॉल्ट के रिगार्डिंग लिखा, इन्होंने कहा कि रेबेलियन ऑफ 1857। क्वेश्चन सब एसएसबी में बहुत अनकन्वेंशनल आ रहे हैं, तो कुछ भी यू नो फालतू नहीं है। एंड इसके साथ साथ अशोक मेहता की बात करें तो इन्होंने भी रिवॉल्ट पे लिखा एंड इन्होंने क्या कहा यू नो रिवॉल्ट ऑफ 1857 को, 1857 एक ग्रेट रिवॉल्ट, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, बाकी ये दो आप जरूर याद रखें। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका correct option option number A था। क्वेश्चन नंबर 12 हमारे पास है, in 1867 Prarthana Samaj of Bombay was founded with the aim of, तो 1867 में क्या किया गया, प्रार्थना समाज बॉम्बे में एस्टैब्लिश किया गया एंड वो उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, वुमेन अपलिफ्टमेंट था, to eradicate caste problems in India. तो मैं आपको बता दूँ इसके ये दोनों ऑब्जेक्टिव्स थे, तो ऑप्शन नंबर सी जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये करेक्ट ऑप्शन है। एंड इससे दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज जो एसोसिएटेड हैं, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता है, तो उनका नाम मैं आपको बता दूं महादेव गोविंद रानाडे, एक तो ये थे महादेव गोविंद रानाडे, एंड इसके साथ साथ दूसरी पर्सनैलिटीज से जो एसोसिएटेड है उनका नाम है रामाकृष्णा भंडारकर, आर के भंडारकर, रामाकृष्णा भंडारकर। पूरा नाम लिखें तो थोड़ा टाइम ज़्यादा हो जाता है एंड मेरा गला ठीक नहीं है actually, I am not well. तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये दो नाम आप ज़रूर याद रखें, इसके रिगार्डिंग है ये। तो असल में ये भी एक सोशल रिफॉर्म यू नो मूवमेंट का एक स्टेप था प्रार्थना समाज। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हम क्वेश्चन नंबर 13 हमारे, who among the following abolished doctrine of lapse. तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसके द्वारा अबॉलिश की गई थी? सबसे पहले मैं आपको छोटा सा यहाँ पे बता दूँ, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो थी ये इंट्रोड्यूस की थी लॉर्ड डलहौजी ने, ये ओके, लॉर्ड डलहौजी ने, एंड इन्होंने रूल किया 1800, यानी इन्होंने ये गवर्नर जनरल थे यहाँ पे इंडिया में 1848 से 1856 तक। ओके, तो मैं आपको बता दूँ कि इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स एंड इसके अकॉर्डिंगली होता क्या था कि अगर किसी स्टेट का कोई यू नो ऑटोनॉमस स्टेट है एंड उसका कोई आ, आ, जो हायर होता है वो अडॉप्टेड हो, यानी वो यू नो डायरेक्ट हायर ना हो, अडॉप्टेड सन हो या फिर अडॉप्टेड कोई भी हो, वो अडॉप्टेड हो तो वो फिर नहीं कर सकता टेक ओवर उस थ्रोन को, लाइक वो स्टेट को टेक ओवर नहीं कर सकता। तो ये ब्रिटिश एम्पायर तक था कि वो डिसाइड करेगा क्या वो स्टेट जो है उसको उस अडॉप्टेड हायर को देना है या फिर वो डायरेक्ट उसको एनेक्स करना है। तो ये पॉलिसी थी, policy of direct doctrine of lapse. And इसको किसने किया विड्रॉ, अबॉलिश? लॉर्ड कैनिंग ने। ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है। लॉर्ड कैनिंग हमारे पहले वाइस रॉय ऑफ इंडिया थे। ओके, पहले वाइस रॉय ऑफ इंडिया थे, ये आप याद रखेंगे। ओके, एंड लॉर्ड कर्जन की यहाँ पे आज बात याद जब आती है तो मैं आपको बता दूँ ये भी वाइस रॉय थे एंड इनका फेमस क्या है, पार्टीशन ऑफ बंगाल।
Okay, partition of Bengal. And इसके साथ साथ लॉर्ड इरविन भी जो थे ये भी वॉइसरॉय ऑफ इंडिया थे। एंड इनके टाइम पे क्या हुआ 1927 में साइमन कमीशन। एंड मैं आपको एक बात बता दूँ, रट्टा मारो सारे वॉइसरॉयज ऑफ इंडिया को, ये आप यहाँ से याद रख लो। 1858 में पहला वॉइसरॉय बना, ओके, वहाँ से शुरुआत हुई। जितने भी वॉइसरॉयज हैं सबको रट्टा मारो, सबको याद रखो किसी तरह भी, लेकिन याद रखो। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। By the way Lord Irwin को क्रिश्चियन वॉइसरॉय भी कहते थे, C viceroy, C V R लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे। ओके, लॉर्ड कैनिंग ने विड्रॉ किया डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लॉर्ड इरविन के द्वारा यहाँ पे मैं एक और चीज़ यहाँ पे बता दूँ कि इन्होंने एक अनाउंसमेंट किया 1929 में, और इन्होंने क्या कहा उसमें कि हम क्या करेंगे, इंडिया को डोमिनियन स्टेटस देंगे, इंडिया को डोमिनियन स्टेटस देंगे। एंड इसी अनाउंस <coughs> इसी सॉरी इसी अनाउंसमेंट को कहा गया दीपावली डिक्लेरेशन। दीपावली डिक्लेरेशन, इसी डिक्लेरेशन को कहा जाता है 1929 की, जो लॉर्ड इरविन के द्वारा की गई। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में। By the way Lord Lord Curzon ने पार्टीशन ऑफ बंगाल कब किया? तो जुलाई में ये you know announcement की गई। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, जुलाई 1905 में अनाउंसमेंट की गई लॉर्ड कर्जन के द्वारा, जो वाइसराय थे उस टाइम पे, के पार्टीशन के दो हिस्से होंगे। ओके, एंड उसके साथ साथ बाद में ये इफेक्ट में कब आया, 16 अक्टूबर 1905। तो ये डेट इंपॉर्टेंट है, 16 अक्टूबर वाली, ये याद रखेंगे आप। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास है, थियोसॉफिकल सोसाइटी वाज एस्टैब्लिश्ड बाय। तो थियोसॉफिकल सोसाइटी किसके द्वारा एस्टैब्लिश की गई थी, हमें बताना है ये। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास, इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। तो ये दोनों के द्वारा, सॉरी, ये दोनों के द्वारा बनाई गई थी, H S Olcott, H S Olcott and madam Blavatsky, ये इन दोनों के द्वारा स्टार्ट की गई थी। एंड कहाँ पे ये शुरू की गई थी? ये असल में शुरू की गई थी 1875 में एंड इसके हेडक्वार्टर यूएसए में थे। ओके, लेकिन इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि बाद में इसके हेडक्वार्टर्स अदियार तमिलनाडु में शिफ्ट किए गए, तमिलनाडु में, ये भी आप याद रखेंगे। ओके, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है इंडिया के पर्सपेक्टिव से एंड एसएसबी के पर्सपेक्टिव से भी। सी राजगोपाल आचार्य की बात हम करें तो, तो he was the only Indian to be you know elected as, या फिर टू बी अपॉइंटेड एज, ज़्यादा टेक्निकल रहेगा, as governor general of India. Governor general of India, ये वाहिद इंडियन थे, he was the only Indian to become governor general of India. Okay, तो ये पहले इंडियन भी थे एंड लास्ट इंडियन भी थे, इस तरह से भी आप याद रख सकते हैं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारे पास है। हु इज़ नोन एज है ये, थोड़ा स्पेस आ गया है इसमें। Who is known as father of local self government in India तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो इंडिया में है, जो आपने अक्सर पढ़ा होगा seventy third and seventy fourth you know amendment act Panchayat Raj and municipalities आपने पढ़ा होगा आई होप ये एसआई में भी है seventy third and seventy four amendment act तो यही लोकल गवर्नमेंट है एक्चुअल में एंड इसके फादर किसको माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, पहला क्वेश्चन लॉर्ड रिपन इन्हीं को माना जाता है you know father of local self government in India and इसके साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये भी थे viceroy of India viceroy of India and कब थे ये? 1882 1884 I know ये डेट याद रखनी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, लेकिन आप ये नाम ज़रूर याद रखेंगे। एंड अगर आप क्रोनोलॉजिकली सारे वॉइस को याद रख लें तो बहुत अच्छी बात है। कुछ तो ऐसे हैं जिनके रिगार्डिंग ज़्यादा याद नहीं रखना है, लेकिन नाम याद रखना है। ओके तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका करेक्ट ऑप्शन था ऑप्शन नंबर ए लेकिन लॉर्ड डफरिन के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूँ, इन्हीं के टाइम पे बनता है इंडियन नेशनल कांग्रेस। ये भी वॉइस रॉय थे एंड ये जब वॉइस रॉय थे तभी बनता है इंडियन नेशनल कांग्रेस। इसका मतलब है 1884 to 1888 okay Indian national Congress तो 1885 में बनाना तो इसी के टाइम पे आ गया ना ये ओके दिसंबर 1885 A Hume and you know हम इस पे, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे आईएनसी पे, बहुत सारे एमसीक्यूज लाएँगे। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। सो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे पास है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे पास है who among the following became the first Indian to join civil service during British rule तो मैंने आपको एज you know as आप जानते हैं कि जो ये सिविल सर्विसेज का कॉन्सेप्ट है, ये ब्रिटिश रूल के टाइम पे ही इंडिया में you know introduce हुआ। तो मैं आपको बता दूँ सत्येंद्र नाथ टैगोर जो थे he was the first person to join the you know civil services and इन्होंने कब ज्वाइन किया? 1863 में। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूँ कि 1853 में क्या हुआ था? चार्टर एक्ट आया था, charter act of India 1853 and इसी में कहा गया था there will there will be an open competition for the you know कि सिविल सर्विसेज सर्वेंट जो हैं वो एक ओपन कंपटीशन के थ्रू इलेक्ट किए जाएँगे सॉरी अपॉइंट किए जाएँगे ओके तो सत्येंद्र नाथ टैगोर जो थे पहले थे, बाकी ये दो भी थे जो उन्होंने Indian you know civil services को ज्वाइन किया। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि इसके रिगार्डिंग कुछ कमीशन हैं इंडियन सिविल सर्विस के रिगार्डिंग तो वो आप नाम याद रखेंगे। एक हमारे पास है sir Charles commission sir Charles commission sir Charles commission and इसके साथ साथ एक और हमारे पास ली कमीशन Lee commission and इसके साथ हमारे पास एक और है जिसको हम कहते हैं असल में Montagu Chelmsford reforms Montagu Chelmsford reforms इसमें एक वॉइस रॉय है एंड एक सेक्रेटरी है तो इसलिए मोंटेग एंड चेम्सफोर्ड दो नाम हैं you know viceroy and secretary के। तो मैं आपको बता दूँ, ये भी किसके रिगार्डिंग था? सिविल सर्विसेज़ के रिगार्डिंग तो ये आप याद रखेंगे, नाम याद रखेंगे आप। Okay Sir Charles commission Lee commission and Montagu Chelmsford reform इसको गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट भी कहा जाता है। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट असल में ये गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट ही था 1919 मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स को कहा जाता है ओके क्योंकि दो व्यक्ति जो थे वो इसके रिलेटेड थे, उनके नाम मोंटेग एंड चेम्सफोर्ड थे। तो आप ये याद रखेंगे। लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का। Indian National Congress was established on 28 December 1885 who was the viceroy of India during that period तो मैंने आपको ऊपर ऑलरेडी बता दिया है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ऑप्शन में भी नहीं है तो इनमें से नन ऑफ़ द अबो है, क्योंकि उस टाइम पे कौन थे? उस टाइम पे थे, उस समय पे कौन थे वाइस रॉय लॉर्ड डेफरिन जो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। लॉर्ड डुफरिन ओके ये आप याद रखेंगे 1884 टू 1888 तो ये भी आप याद रखेंगे एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ, बाकी के जो तीन आप यहाँ पे ऑप्शंस देख पा रहे हैं, Lord Minto Lord Northbrook and Lord Elgin, ये भी तीनों वॉइस रॉयस हैं, ये भी वॉइस रॉयस थे, ये आप याद रखेंगे, ओके। लेकिन यहाँ पे मैं आपको नॉर्थ ब्रूक की बात बताऊँ तो ये वॉइस रॉय जब थे तब क्या हुआ, कूका रिवॉल्ट हुआ पंजाब में, Kuka revolt, okay, Kuka revolt Punjab में हुआ। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि लॉर्ड मिंटो जो हैं, लॉर्ड मिंटो के रिगार्डिंग यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या है, तो इनके टाइम पे क्या हुआ, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो बनाई गई, ओके। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि वॉइस रॉय के रिगार्डिंग पूछा जा सकता है क्वेश्चन, तो मुस्लिम लीग 1906 में बनाई गई थी, ओके। बाकी के क्वेश्चन जो है हम अगले you know session में डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching wings ek Udaan. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, take care and पढ़ते रहें। एंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.